कि नमस्कार दोस्तों आप सभी कैसे हैं आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आपके घर में आपके माता-पिता आपके पजिजन बहुत ही कुशाल होस्ता में होंगे हम विश्वर्ट से कामना करते हैं कि आपके घर में ऐसे आपके माता-पिता हमें साब खुश हाल है तो दोस्तों मैं संजय आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल आइश्टो संजय में आज मैं आप सभी की बीच में एक नेट अपको लेकर प्रस्तित हूं आपकी जो भी समस्या का जो समधान है जो भी आपकी समस है लेकिन इसका जो प्रचला नहीं पहले पहुचाता ही था क्योंकि पहले टेलीफोन नहीं था जब टेलीफोन नहीं था तो मोचली क्या होता था कि हम इसका जो डाक होता है इसका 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 मातला कम हो गई है लेकिन फिर भी इसका अभी भी काम है तो आये जानते हैं कि जैसे सपने में आप डाकिया देखते हमें तो इसके क्या प्रेणाम होंगे यह शुबं होंगे क्या शुबं होंगे अज़ भी हम ऐसे डी से करके में डाकिए बाटा करेंगे किसी वèces पर आप होता है तो ऐसे सपने होते हैं हमारे लाइफ में कुछ बदलाव लेकर आने वाले हैं चाहे वह अच्छे बदलाव हो चाहें खड़ाब बदलाव हो चाहें यह से भी जो भी हो लेकिन आपको उसका फल ज़रोद में लेगा तो ऐसे सपनों को एग्णोर नहीं करना चाहिए आने वाले निकट भविश में आपको खुश्रिया प्राप्त होंगी आपको कोई शुब समचार मिलेगे आपको आने वाले समय में आपकी चीज़ों पर काफी इसका प्रभाव होगा यदि आप सपने में देखते हैं कि आप डाकिया को आप फॉलो कर रहे हैं आप पोस्ट आउटे थी जो भी आपकी परिशानिया थी जल्द खतम होंगी और आपको एक नया मार्क मिलेगा जिस पर आप चलते हुए काफी अपनी चीज़ों को काफी हद तक अपनी प्रॉब्लम्स को आप खतम करने में काम्याप रहेंगे तो दोस्तों यह थी आज यानकारी उमीद भी मिलती रहें और अगर आपको कोई सवाल है तो अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आपको कमेंट बॉक्स में मेंसेज कर सकते हैं आपको आपकी समस्याओं का समधान मिल जाएगा तो दोस्तों अपना ख्याल रखें मिलते हैं अपने के सीरीज में तब तक के लिए जये मताई दोस्तों